हेलो हाय फ्रेंड्स, मैं सरिता और आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। आज मैं आपके साथ ब्रेड की कुल्फ़ी की रेसिपी लाई हूँ, जिसे घर पे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और जब घर पे मेहमान आए या बच्चों की डिमांड हो तो आप ये कुल्फ़ी बना के उन्हें आसानी से खिला सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। यहाँ पे मैंने एक मिक्सचर जार लिया है, उसमें कुछ dry fruits ले लेंगे। सबसे पहले मैंने पिस्ता, काजू बादाम लिया है। इसे सारी चीज़ों को मिक्सर में अच्छी तरह पीस लेंगे। यहाँ पे मैंने चार स्लाइस ब्रेड के लिए हैं। ब्रेड में जो साइड में ब्राउन पार्ट होता है उसे कैंची से कट कर लेंगे। कट करने के बाद उसे हम फेंकेंगे नहीं, आप तवे पे गरम करके उसे मिक्सर में पीस लें और उसका ब्रेड क्रम्स बना लें और उसे अपनी किसी भी रेसिपी में यूज़ करें। बहुत ज़्यादा अच्छा ब्रेड क्रम्स बनता है। इन सारी चीज़ों से एक बार ज़रूर ट्राई कर लें। यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में आधा लीटर दूध है। दूध हमारा ठंडा रूम टेम्परेचर पे है। दूध लेने के बाद मैंने यहाँ पे पिसे हुए dry fruits इसमें ऐड किए हैं। पाँच से छः चम्मच उसी जार में मैंने शक्कर पीस लिया है, उसको भी इसमें ऐड करेंगे। उसी जार में मैंने यहाँ पे ब्रेड लिया है। ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े कर देंगे ताकि पीसने में आसानी हो। उसे भी अच्छी तरह पीस लेंगे। अब उसे दूध में ऐड कर देंगे। दूध में सारे ब्रेड्स को डालने के बाद उसको स्पून से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते समय देखेंगे कि ब्रेड के कोई बड़े पार्ट या कोई लम्स तो नहीं दूध में बन रहा है। ये सारी चीज़ें को अच्छे से मिक्स करने के बाद दो मिनट रेस्ट पे रहने देंगे और एक कढ़ाई में दो मिनट गैस पे पका लेंगे ताकि हमारा कुल्फ़ी बैटर थोड़ा और ठीक हो जाए और अच्छे से पक जाए। यहाँ पे मैंने चार वाटी लिया है। ये चारे वाटी में मैं थोड़ा थोड़ा कुल्फ़ी का बैटर डालूँगी और उसमें कुछ फ्लेवर्स ऐड कर ऐड करूँगी। सबसे पहले एक वाटी में मैं चॉकलेट फ्लेवर मतलब चॉकलेट सिरप ऐड करूँगी। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। दूसरे वाटी में मैंगो ऐड करूँगी पिसा हुआ। अब ये सारी बैटर को मैं कुल्फ़ी मोल्ड में डाल के फ्रीज़ कर लूँगी। आपको जैसा शेप या डिज़ाइन चाहिए, आप वैसा कुल्फ़ी मोल्ड ले सकते हैं और उसमें अपनी कुल्फ़ी बना सकते हैं। यहाँ पे सारे कुल्फ़ी मोल्ड में मैं कुल्फ़ी का बैटर डाल दूँगी और उसे अच्छी तरह ढक्कन लगा के फ्रीज़र में फ्रीज़ कर लूँगी। बचे हुए बैटर को हम ग्लास या वाटी में फ्रीज़ कर लेंगे। इसके भी बहुत अच्छा शेप कुल्फ़ी का आएगा और इसे भी आप अपने फैमिली के साथ एंजॉय करें। हमारा कुल्फ़ी बनके तैयार हो चुका है। हमने कुल्फ़ी को कुल्फ़ी मोल्ड से बाहर निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से कलर आया है। चॉकलेट कुल्फ़ी, मैंगो कुल्फ़ी और नॉर्मल कुल्फ़ी दूध वाली सारी कुल्फ़ी हमारी रेडी हो गई है। इसे अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ समर सीज़न में ज़रूर इंजॉय करें।
अब जो ग्लास में हमने बैटर डाला था वो भी हमारा अच्छे से फ्रीज हो चुका है। उसे भी निकाल के हम चाकू से कट कर लेंगे। कट करने के बाद हम उसे स्लाइस में कट करेंगे और थोड़ा dry fruits से उसको गार्निश कर लेंगे, डेकोरेट कर लेंगे। हमारा ब्रेड कुल्फ़ी तैयार है। इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इंजॉय करें। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें। और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ Sarita kitchen को फॉलो करें। धन्यवाद।